Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. वैसे तो Israel और Iran के बीच में संबंध इतने खराब हैं कि यहां से संबंध और खराब हो इसका कहीं से कोई गुंजाइश बचता ही नहीं है। इसी बीच 31 जुलाई को तेहरान Iran में Ismail Haniyeh को मार दिया जाता है, लेकिन जिस तरीके से Ismail Haniyeh को तेहरान Iran में मारा जाता है ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा एम्बेरसमेंट लेके आता है Iran के लिए। और ठीक इसके बाद ये अनुमान लगाया जाना शुरू हो गया था कि Iran Israel के ऊपर अटैक तो करेगा, लेकिन कब करेगा और किस तरीके से करेगा ये नहीं मालूम था। इसी बीच Israel के इंटेलिजेंस एजेंसीज के द्वारा ये क्लेम किया जा रहा कि आने वाले 2 से 3 दिनों के भीतर में Iran Israel के ऊपर अटैक करेगा और ये अटैक मैसिव और एक डायरेक्ट अटैक होने वाला है। ये हमारे सामने जेरूसलम पोस्ट का आर्टिकल है जहां पे आप देख सकते हैं कि Israeli intelligence agencies का ये मानना है कि Iran Israel के ऊपर डायरेक्ट अटैक करेगा। हालांकि इस चीज में कहीं से कोई दो राय नहीं है, Israel के पास दुनिया का one of the most advance air defence system है या ओवरऑल इनका जो डिफेंस है वो भी काफी मजबूत है। लेकिन क्या हो अगर Iran किसी भी तरीके से बैलिस्टिक मिसाइल का यूज करेगा तो क्या Israel का एयर डिफेंस सिस्टम केपेबल है बैलिस्टिक मिसाइल को रोकने के लिए? और अगर किसी भी तरीके से बैलिस्टिक मिसाइल का यूज करेगा Iran तो ये जो जंग है ये मिडिल ईस्ट से निकल के पॉसिबली हर तरफ फैल जाएगा। इसी बीच अगर हम बात करें तो बीते 5 सालों का अगर सिर्फ हम डेटा उठाते हैं तो हमें ये मालूम पड़ेगा कि Iran के बहुत सारे हाई रैंकिंग ऑफिसर्स को मारा गया है, चाहे वो पॉलिटिकल डिवीजन के हो चाहे वो मिलिट्री डिवीजन के हो। तो कहने का मतलब है कि जब कोई आपके देश में कॉन्टिन्यूअसली अटैक करता रहता है तो कहीं ना कहीं एक पॉइंट आता है जहां पे आप ये सोचते हैं कि अब सामने वाले देश को भी एक बहुत ही करारा जवाब दिया जाए। और जहां तक बात किया जाए एज एन इंडियन तो हमारे लिए बेहद जरूरी होता है कि इन सब चीजों को बहुत ही हम न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से रह के देखें और जब हम किसी को सपोर्ट या अपोज करें तो हमें ये मेक श्योर करना है कि हमारे पास डेटा हो, हमारे पास फैक्ट। ये हमारे सामने the times of Israel का आर्टिकल है जहां पे आप साफ देख सकते हैं कि Israel ये उम्मीद कर रहा Iran के द्वारा कि उसके ऊपर एक मैसिव अटैक किया जाएगा और ये जो अटैक रहने वाला है वो डायरेक्ट अटैक रहेगा। इसी बीच जब कहीं पे भी वॉर या एक कॉन्फ्लिक्ट का सिचुएशन होता है तो एक नॉर्मल सर्कुलर जारी किया जाता है वहां के कॉमन सिविलियंस के लिए, तो वैसा ही कुछ इशू किया गया है जो कॉमन सिविलियंस Israel के हैं उनके लिए। और साथ में कहीं ना कहीं ये भी उम्मीद था कि शायद इंटरनेशनल प्रेशर में आके Iran Israel के ऊपर अटैक नहीं करेगा और जिस तरीके से यूएसए का सपोर्ट है Israel के साथ में तो कहीं ना कहीं कोई भी देश उस देश को अटैक करने से बचता है जिसके साथ यूएस का सपोर्ट हो। लेकिन ये जो परसेप्शन है ये चेंज होता हुआ दिख रहा। इसी बीच अगर आप बात करेंगे तो जो यूएस का बिहेवियर है ये अपने आप में बड़ा अजीबोगरीब है। कहने का मतलब है कि ऐसा नहीं है कि यूएस के पास बहुत पैसे हैं और यूएस के पास अपने चैलेंजेस नहीं है। यूएस के पास भी अपने चैलेंजेस है, वहाँ के जो लोग हैं उनके पास भी होमलेसनेस का काफ़ी इश्यूज है, बीते कुछ सालों में वहाँ पे भी महंगाई काफ़ी बढ़ा है। लेकिन जिस हिसाब से यूएस Israel को सपोर्ट कर रहा है या इनफैक्ट जो पूरा का पूरा पार्लियामेंट है यूएस का, वो खुलेआम सपोर्ट कर रहा Israel को, लेकिन वहीं पे जिस तरीके से Israel या खास करके बेंजामिन नेतन्याहू और इनकी टीम जिस तरीके से गजा में अटैक कर रहे हैं, उसके बारे में कहीं से कोई खास ठोस एक्शन नहीं लिया जा रहा। जहां तक बात किया जाए यूनाइटेड नेशंस के बारे में या इसके जैसे और भी अलग-अलग ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, तो सभी को ये मान रहे कि जो सिचुएशन गजा में हो रखा है ये कंप्लीट तरीके से जेनोसाइड है और जो लोग बच भी गए हैं वहां पे उनका जो आने वाला फ्यूचर है वो काफी खतरे में है। तो कहने का मतलब है इन सब के बावजूद यूएस बैलिस्टिक मिसाइल्स हो गया या सबमरीन हो गया या पॉसिबली हर तरीके का जो मिलिट्री एड है वो Israel को देने के लिए तैयार है। साथ में एज एन इंडियन हमारे लिए ये बेहद जरूरी होता है कि हम यूएस का इस बिहेवियर को देखें और सोचें कि क्या यूएस कभी इस तरीके से किसी और देश को सपोर्ट करेगा या इनफैक्ट कभी इस तरीके से आगे इंडिया को सपोर्ट करेगा। तो जवाब है बिल्कुल भी नहीं। तो एज एन इंडियन हमारे लिए जरूरी है कि हम अपने कैपेबिलिटीज को बढ़ाते रहें और अपने आप को और भी एक्सपेंड करते रहें और अलग-अलग देशों के साथ अपने रिलेशंस को एस्टैब्लिश करते रहें। वहीं पे अगर आप बात करेंगे तो Iran के पर्सपेक्टिव से ये क्यों जरूरी है कि उसे Israel के ऊपर अटैक करना चाहिए, तो बीते पांच सालों का अगर आप सिर्फ डेटा उठाते हैं तो आपको मल्टीपल ऐसे अटैक्स मिलेंगे जो डायरेक्टली किए गए हैं Israel के द्वारा Iran के ऊपर। और अगर किसी भी तरीके से Iran अगर इन सब अटैक्स का बदला नहीं लेगा तो एक तो Iran का जो एक ग्लोबल इमेज है वो काफी कमजोर साबित होगा और उसके बाद क्या है कि जो Iran के लोग हैं वो कहीं ना कहीं अपने लीडर्स को काफी कमजोर समझेंगे। और जहां तक बात किया जाए Iran के बारे में तो Iran एज एन कंट्री ये इतना कमजोर नहीं है, क्योंकि आज के डेट में पॉसिबिलिटीज काफी हाई है कि रशिया सपोर्ट कर सकता है Iran को या किसी भी तरीके से रशिया मोस्ट एडवांस्ड वेपन भेज देता है Iran को, तो जो पूरा मिडिल ईस्ट का जो डायनेमिक्स है वो कंप्लीट तरीके से बदल जाएगा। और उसके बाद क्या होता है कि जब आप इनोसेंट लोगों को मारना शुरू कर देते हैं, चाहे गजा के हो चाहे दुनिया के किसी भी हिस्से में हो, तो जो न्यूट्रल लोग होते हैं वो कहीं ना कहीं जिस देश में अननेसेसरी अटैक किया जा रहा उनको वो सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। वहीं पे अगर हम बात करें जो Iran के नए प्रेसिडेंट है मसूद पेजेश्कियन के बारे में, तो इनका जो नेचर है वो कुछ इस तरीके से है कि ये Iran के जो संबंध है और सब अलग-अलग देशों के साथ, उनके साथ ये अपने संबंध को मजबूत करना चाहते हैं और ये मिलिट्री का सहारा ना लेके ये डिप्लोमेटिक प्रेशर बनाना चाहते हैं, जहां पे ये फैक्ट एंड फिगर दुनिया के सामने रखे और ये बताएं कि जो यूएस कर रहा है या इनफैक्ट जो Israel कर रहा वो एथिकली कितना गलत है। तो अगर आप मोर और लेस अगर आप समझना चाहेंगे तो Iran में आज के डेट में कंप्लीट तरीके से दो विचार बने हुए हैं। एक वैसे विचार है जहां पे उनका ये अटेम्प्ट है कि वो डिप्लोमेटिक मीडियम का सहारा ले और दूसरा ये है कि वो डायरेक्ट अटैक करे Israel के ऊपर और ये बताए कि Iran कमजोर नहीं है। क्योंकि यूएस एक ग्लोबल सुपर पावर है तो कहीं ना कहीं वो जब किसी देश के ऊपर सैंक्शंस लगा देता है तो कोई और देश उसके साथ व्यापार करने से बचते हैं। जहां तक बात किया जाए भारत के बारे में तो भारत के संबंध Iran के साथ फेयरली अच्छे रहे हैं और अगर किसी भी तरीके से Iran के ऊपर सैंक्शंस नहीं लगाया गया होता तो भारत Iran से ऑयल लेता और जो पेमेंट का डेट Iran हमें देता है वो भी काफ़ी लंबा दिन देता है। तो कहने का मतलब है कि जो हमारा एनर्जी का रिक्वायरमेंट है ये हम अलग अलग देशों से फुलफिल करते हैं, तो इसका रिजल्ट ये होता कि हम किसी एक या दो देश के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होते। और जहां तक बात किया जाए कि क्या पूरा का पूरा Israel बेंजामिन नेतन्याहू को सपोर्ट कर रहा, तो देखिए बिल्कुल भी नहीं। बहुत सारे ऐसे लोग Israel में ऐसे हैं जिनको पता है कि जो आज के डेट में Israel के द्वारा किया जा रहा, इससे तो कम से कम किसी भी तरीके से पीस एंड प्रॉस्पेरिटी को आप नहीं ला सकते हैं। और आप एक सिचुएशन को समझिए कि अगर किसी भी देश में इतने लंबे दिनों तक अगर एक टेंस एटमॉस्फेयर रहेगा तो स्कूल, कॉलेजेस या कह ले कि बहुत हद तक जो नॉर्मल एक्टिविटीज़ होते हैं वो ब्लॉक रहते हैं और उस देश के जो लोग हैं उनके बारे में काफ़ी एक हेट्रेड फैलता है। इनका नाम है यायर गोलन और ये किसी टाइम पे आईडीएफ के जनरल भी रह चुके थे, जिनका ये मानना है कि जिस तरीके से बेंजामिन नेतन्याहू के द्वारा अननेसेसरी एक्शन लिया जा रहा है ये कहीं ना कहीं आने वाले दिनों के लिए एक बहुत ही बड़ा संकट क्रिएट करेगा। और उसके बाद अगर आप इन सब आर्टिकल्स को पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि बेंजामिन नेतन्याहू अपने पर्सनल इमेज को बचाने के लिए एक अननेसेसरी का वॉर को छेड़ रखे हैं, जिसके कारण कहीं ना कहीं ये जो ग्लोबल क्राइसिस है वो भी आने वाले दिनों में बढ़ता हुआ दिख रहा। और अगर किसी भी तरीके से आने वाले दिनों में ये मिडिल ईस्ट क्राइसिस बढ़ता है तो नो डाउट इसके पीछे Israel तो जिम्मेदार है ही है, लेकिन इसके पीछे यूएस भी कम जिम्मेदार नहीं रहेगा, जो पूरे दुनिया को घूम घूम के पीस एंड प्रॉस्पेरिटी की बातें बताता है और करता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.